आपकी फेसबुक की आईडी आपके लिए कितनी अहम है, यह आपसे बेहतर और कोई नहीं जानता है। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको तीन ऐसी सेटिंग्स बताऊंगा जो सेटिंग आप करके आप अपनी फेसबुक की आईडी को हमेशा के लिए सिक्योर बना सकते हो और आपकी फेसबुक की आईडी को कोई भी हैक नहीं कर सकता है। सबसे पहले जो मैं आपको लास्ट वाली सेटिंग बताऊंगा, वो सेटिंग अगर आप कर लेते हो तो आपकी आईडी कभी भी फ्यूचर में लाइफ टाइम के लिए सेव हो जाएगी और हैक नहीं होगी। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो को लाइक कर दें। दोस्तों मेन्यू पे क्लिक करने के बाद ऊपर आपके पास सेटिंग का आइकन शो होगा, तो आपको क्या करना है, उस सेटिंग वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे जैसे ही क्लिक करते हो तो बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, लेकिन यहाँ पे हाल ही में फेसबुक ने मीटा का अपडेट लाया है, तो यहाँ पे see more in Accounts Center पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हो ऊपर जो ब्लू लाइन लिखी हुई थी उस पे मैंने क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे देख सकते हो ये बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शंस हैं, लेकिन आपको किस पे क्लिक करना है वीडियो के साथ जुड़े रहेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, जो फर्स्ट नंबर वाला ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करके आपको कुछ सेटिंग्स करनी है। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे देख सकते हो ऊपर ऊपर वाला ऑप्शन है change password, two factor, saved login. तो यहाँ पे सेव्ड लॉगिन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे अकाउंट जो है आपका सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं अकाउंट को जैसे ही सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे मुझे मेरी डिवाइस बताएगी कि आपका अकाउंट कौन सी कौन सी डिवाइसेस में लॉगिन है। तो यहाँ से आपको क्या करना है, मेरी जो डिवाइस है, मतलब जैसे कि आपकी डिवाइस है उसको छोड़ के बाकी यहाँ पे remove saved login information from unknown जो लिखा हुआ है इस पे आपको क्लिक करके ये सारी जो भी हैं रिमूव करनी है। तो यहाँ से मैं एक एक करके ये सारी डिवाइसेस रिमूव करने वाला हूँ। उसके बाद मैं सेकंड नंबर वाली सेटिंग बताऊंगा। दोस्तों थर्ड नंबर वाली जो सेटिंग है वो आपको लाजमी देखनी है। अगर आप नहीं देखते हो तो आपकी ये सेटिंग करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो यहाँ पे मैं क्लिक करके ये डिवाइसेस जो भी हैं मैं लॉग आउट कर लेता हूँ अदर डिवाइसेस से जिनमें मेरी ये आईडी सेव थी। तो यहाँ पे देख सकते हो ये मैं रिमूव कर रहा हूँ और यहाँ से रिमूव हो रहा है। ऊपर यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा ब्लू लाइन में कि आपका जो भी अकाउंट था जहाँ पे भी लॉगिन है वो यहाँ से रिमूव हो चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से बैक चलना है। बैक करने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है वेयर you are login, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है।
यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर से आपको आपकी आईडी को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा कि आपकी कौन सी डिवाइस में आपका अकाउंट लॉगिन है। तो आपको क्या करना है, ये डिवाइसेस भी आपको लॉग आउट करनी है। तो यहाँ पे नीचे जो है रेड जो पट्टी में लिखा हुआ है select device to log out, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हो उसके बाद आपके पास यहाँ पे डिवाइसेस आ जाएंगी। तो आपको क्या करना है, इनको सेलेक्ट करके यहाँ पे जो नीचे लिखा हुआ है लॉग आउट, तो आपको इस पे क्लिक करके ये सारी डिवाइसेस आपको लॉग आउट कर लेनी है। दोस्तों अब यहाँ पे देख सकते हो सिर्फ एक ही डिवाइस बची है जिसमें मेरा ये फेसबुक आईडी लॉगिन है। आपको भी ऐसे ही सेटिंग करनी है। उसके बाद आपको क्या करना है, बैक चलना है और यहाँ पे थर्ड नंबर वाली जो सेटिंग है टू फैक्टर वाली, तो यहाँ पे आपको क्लिक करके यहाँ से आपको आईडी सिलेक्ट कर लेनी है और आपका जो फेसबुक अकाउंट है उसका पासवर्ड यहाँ पे लगा के ये वाली सेटिंग आप ऑन कर लें। आपकी आईडी हमेशा के लिए लाइफ टाइम के लिए सेव हो जाएगी, कोई भी इसमें मसला नहीं होगा। जब भी आप लॉगिन करेंगे तो आपके पास एसएमएस आएगा, वो आप कोड यहाँ पे लगाएंगे तभी आपकी आईडी लॉगिन होगी। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, लाइक ज़रूर करें।